हलो फ्रेंड वेल्कम टू माई चनल आज हम पढ़ रहे हैं क्लास फर्स्ट का इंग्लिश का चैप्टर नम्बो फाइव लिटिल रेड हैं ओके यह से मिस्टर टू की बुक से है अगर आपके कोई और बुक लगी हुई है तो उसमें कोई किसी और नमबर पर हो सकता है बड़ जो चैप्टर का नम है वो है लिटिल रेड हैं यानिके लाल छोटी मुर्गी हैं मेंज क्या था है मुर्गी read this play about little red hand read means क्या था है पढ़ना ओके this play इस play के बारे में पढ़ते हैं about मने इसके बारे में little red hand चोटी लाल मुर्गी के बारे में she works very hard she works वक्ष में क्या होता है काम करना very hard वो बहुत कठिन काम करती है and enjoys और मजी लेती है what she gets for her hard work तो हाँ तो क्या करती है वो hard work उसके बारे में हम इस play के अंदर पढ़ेंगे play क्या होता है एक जिसे आप कोई भी cartoon देखते है न अप न इसको हम लेटी में play बोलेंगे न रिए इसको हम ओम एक थिरे के से play बोलते हैं कोई नातक जाशा ना उसको हम बोलते हैं तो इसमें क्या दिया हुआ है scene number one इसमें scene number one दिया हुआ है जिसे कि अगर आप छोठा भीम देखते हैं में क्या होता है एक बार छोटा भीमच होता है महल के अंदर होता है दूसरी बार वो टुन टुन आंटी जो है उनके पास में होता है तो जो वो महल के अंदर होता है तो वो एक सीन होता है और जो टुन टुन आंटी के पास होता है तो दूसरा सीन होता है तो सीन नमबर वन चोंटी लाल मुर्की है जो मैदानज कोथे वहां पर पर जाती है यह या कुछ अनाच के दाने है वीट यानिके गैहूं के इन दर कौन से मिलते हैं गैहुं के दानी मिलते हैं, गैहुं का अनाज के कुछ दानी मिलते हैं She goes, she does not eat them, वो उनको नहीं खाती है She does not, वो नहीं खाती है, eat them, उन्हें नहीं खाती है She wants to plant them, she wants means चाहती है to plant them वो उनको उगाना चाहती है, उनको बोना चाहती है, ठीक है, प्लांट करना चाहती है Her friends live near the field Her friends, उसके जो friends है, उसके live रहते हैं near the field उसके जो near field जो है, जो मैदान है जहाँ पर वो है, उसके पास में उसके friends रहते है She asks, वह पूछती है them, उनसे to help her उसकी help करने के लिए, dig the field, यानि कि dig means क्या होता है, खोधना Field को खोधने के लिए, उपने friends से पूछती है And plant the seeds, और जो seeds होते हैं उसके बाद, उनको plant करने के लिए So, अब क्या hand पूछती है, hand करने है, hand करने है, hand बोलती है Hello friends, यानि कि जिसे आप normally अपने friends से बोलते है न, Hello friends, वैसे ही बोलती है I have found some grains of wheat I have found, यानि कि मुझे कुछ मिला है, some grains of wheat गय हूँ के कुछ दाने मुझे मिले है Will you help me plant them? क्या तुम मेरी help करोगी उन्हें बोने में? ठीक है? Will you help me to plant them? यानि कि क्या तुम मेरी help करोगी उन्हें बोने में? So, जो उसकी friend है duck, वो किती है, note I मैं नहीं, I am too busy मैं बहुत busy हूँ क्या बोलती है, I am too busy मैं बहुत busy हूँ, यानि कि मैं बहुत व्यस्त हूँ, हिंदी में हम बोलते हैं busy को व्यस्त, ठीक है? So, अब उसकी जो एक और friend है cat उसने फिर cat से भी पूछा है, उसने सब friend से पूछा है कि तुम मेरी help करोगी क्या? So, cat भी उसे कहते है, not I मैं भी नहीं, my kitten are sick kittens क्या होते है, यानि कि जो cat होती है, जो billy होती है उसके बच्चे होते है, उनको क्या बोलते हैं? So, my kittens are sick, जो मेरे बच्चे हैं billy के जो बच्चे हैं, वो क्या है? sick, वो बिमार है और dog भी बोलता है, not I मैं भी नहीं, I have to guard the field I have to guard the field यानि कि मुझे जो guard means क्या होता है? guard means होता है, वो field की देख भाल करना, उसको उसके देख लेक करना, ठीक है? I have guard the field, मुझे field की मैदान की जो है देख भाल करनी है, अब जो hand है then I will plant them myself, अब hand बोलती है then to I will मैं करूँगी, plant them myself, यानि कि myself मदद क्या होता है, अपने आप जिससे कि मैं अपना कोई काम खुद से करती हूँ I do it myself, यानि कि मैं अपने आप उनको plant करती हूँ, उनको बोती हूँ सेंग दिस, ये कहने के बाद, little red hand goes away little red hand goes away she digs the field, उसने फिल्ड को खोधना शुरू किया, dig means क्या होता है, खोधना बता है, dig means खोधना, the field then, तब, she plants the greens all by herself और उसके बाद, उसने सारे के सारे जितने भी seeds से, उसके पास में greens, ठीक है, जो भी greens थे, उसने क्या करा, उनको dig कर दिया उनको dig करने के बाद में, उनको plant कर दिया, अपने आप से उसने अपने आप से herself यानिके, जो hand थी, उसने अपने आप से, उनको सब को plant कर दिया, ओके, इसमें तीन सीन है, तीनों मैं सीन आपके साथ में जो है, डिसकस करूंगी, आप देखिए, इसके अंदर आपको करना क्या है, सबसे पहले हम शुरू से read करेंगे, read means होता है, पढ़ना read means होता है, पढ़ना इनको underline इसलिए किया जा रहा है, क्योंकि इन words को आपको हमेशा याद रखना है अगर आप अपने बच्चों को करवा रहे हैं, तो आप बच्चों को कहीगा कि वो इन words को याद करें, ठीके very enjoys, वैसे normally बच्चों को पता होता है, बट आप देख लिजगा कि आपके बच्चों को कौन कौन से words आते हैं कौन से नहीं आते हैं, उसके हिसाब से जिसे के find find means पाना, grains means दाने, wheat means गैहूं, ठीके, field हो गया she does not eat them, she wants to plant them, her friends live, live means रहना, near means past the field she asks them to help her dig, dig means dig means क्या होता है, खोदना, ठीके, मैं आपको बटाया थे ना, dig means खोदना, the field and plant, the seeds, seeds means beads, ठीके, तो इस तरीकी से कर आप अपने बच्चों को जो है, underline करके देंगे words और जब वो chapter पढ़ता है, तो क्या होता है बार-बार उसकी नजर जो है जो words underline किये होए है उन पर जाती है, और धीरी-धीरे जो है, automatically उनको वो words याद होने शुरू हो जाते है आपको बहुत महनत नहीं करनी पढ़ेगी गर आप अपनी बच्चों को पढ़ा रहे हैं मैं अपनी mostly हर वीडियो में चीज़ बोलती हूँ कि आप underline ज़रूर करवाए बच्चों से पैंसल से, उससे क्या होता है कि बच्चों की नजर रहती है उन words के उपर अगर बच्चा यहाँ पढ़ रहा है अगर उसका focus हट भी रहा है तो अगर उसने यहाँ देखा तो उसकी नजर इपाढ़ जाएगी seeds, finds इस तरीके से क्या होता है बच्चे जल्दी सीख जाते हैं और हर किसी का दीखे अपना अपना तरीका होता है अपने बच्चों को संझाने का पढ़ाने का, में भी हो सकता है यह मेरा अलग हो या आपका अलग हो पर अगर आपको लगता है कि यह तरीका सही है तो आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा जिसे कि यह हर सेल्फ तो आप इन तरीके की जितनी भी वर्ट से ना उनको अंडरलाइन कर दीजिए उनकी हिंदी बच्चो को जरूर बताइए क्योंकि जब आप बच्चो को जो भी वर्ड आपको ऐसे लगता है कि थोड़ा सा डिफिकल्ट है बच्चे के लिए आप उसको हिंदी में भी उसको एक्स्प्रेइन करते हैं तो वो जल्दी से उसको सीख जाते है ठीक है जो इसका नेक्स पार्ट है आगे का जो दो सीन इसमें दिये हुए है वो मैं आपके साथ में जल्दी ही शेयर करूँगी ठीक है थैंक्यू बाई